खूती विद्रोहियों ने कथित तौर पर एक इसराइली जहाज को हाईजेक किया ये जहाज तुर्की से भारत की तरफ आ रहा था इस वक्त हूती विद्रोही हमास का समर्थन कर रहे हैं और इसराइल के खिलाफ खुल कर जंग के मैदान में हैं अब हूतीयों के लेकर दो तरह की खबरे सामने आ रही हैं जिसमें एक खबर सौधी अरब से है और दूसरी खबर है अमारिका से अमारिका हूती विद्रोहियों के ठिकाने पर हमले की तैयारी में जुट गया है सूत्रों के माने तो जल्द ही अमारिका की तरफ से ये हमले शुरू हो सकते हैं लेकिन इन सब के बीच सौधी अरब एक फायर वाल का काम कर रहा है दरसल सौधी अरब चाहता है कि वो जिस तरह से यमन के ग्रिह युद्ध में फसा हुआ है वो अपनी गर्दन निकाल ले इस हाईजैक से पहले सौधी अरब की लगातार बादचीज चल रही थी जिसमें शान्ती वारता हो रही थी कोशिश ये हो रही थी कि हूती विद्रोहियों के साथ शान्ती समझाता हो जाए सौधी अरब इसके लिए लगातार कई तरकी स्कीमे लेकर सामने आ रहा था लेकिन अब हाईजैकिंग के बाद ये मामला ठंडे बस्ते में जाता हुआ दिख रहा है इसके पीछे का कारण ये भी है कि हूतीयों के इस हाईजैक के बाद से लंडन और वाशिंग्टन में हूतीयों को एक आतंकवादी संगठन के रूप में फिर से नामित करने का दबाव बढ़ रहा है जो किसी भी समझाते के लिए खत्रा हो सकता है माना ये जा रहा है कि गैलेक्सी लीडर को हाईजैक करने के बाद अब अमेरिका हूतियों के ठिकाने पर हमले की तैयारी कर रहा है इसे सौधी की परिशानी बढ़ती दिख रही है हाली में सौधी ने संयुक तराश्त द्वारा मानेता परात अधिकारिक यमन सरकार को रियाद में आगे की बादचीत के लिए एक संशोधित रोड मैप पेश करने के लिए बुलाया था जिसके तैट 6 महिने में सौधी अरब सहीत विदेशी सेनाओं को वो इलाका छोड़ना था इसमें एक बजट सौधा भी शामिल है जिसके तैट बड़ी लकम तेल समर्दित दक्षिन से गरीब उत्तर में हस्तांत्रित की जाएगी जहां इरान समर्थित हूतियों का प्रभुत्व है समझाते के आलोचकों का दावा है कि ये हूतियों को सशक्त बनाता लेकिन सौधी अरब यमन के ग्रे युद्ध में एक गलत फैसले वाले सैने हस्तक शेप से बाहर निकलने पर जादा फोकस है इसलिए वो चाहता है कि ये वो जितनी जल्दी अपनी भागेदारी समात्त कर दे और वो समझाता करवा कर निकल जाए दो दोर की इसके पहले बाचीत भी हो चुकी थी लेकिन हूती विद्रोही लगतार इस बाचीत का विरोध कर रहे हैं क्योंकि सयुक्त राष्ट समर्थित यमनी सरकार का जो परते निजित्व करते हैं हूती विद्रोही उसके ठीक विपरीत खड़े हैं ऐसे में अब ये जब से नई हाईयकी की खबर सामने आई है ऐसे में ये शांती वारता ठंडे बस्ते में जाती हुई दिखाई दे रही है ब्यूरो रिपॉर्ट भारत तक करते हैं